हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो आज चैनल मैड ओवर फूड और आज हम आपको लेके आए हैं जैन कुल्फी बंडार जो की रोहीनी सेक्टर 17 में पढ़ता है और अगर आपको लोकेशन का एडिया दें तो इसके जस्ट ओपोजेट आप देख सकते हैं MCD स्कूल है और रोड के जस्ट सीधा ओपोजेट है यहां पे जैन कुल्फी बंडार और मेन्यू आप लोग देख सकते हैं इनका बहुत ही वास्ट मेन्यू होने वाला है और आपको फलूदे और रबडी की और कुल्फी की काफी वराइटी आपको मिलने वाली हैं और बहुत के आइटम्स जो हैं यहां पर बनाते हैं तो फ्रेंड्स हमारे साथ यहां आकाश भी हैं जो शौप के ओनर हैं तो बात करते हैं इनसे कि कब से इनों ने शुरुवात करी बिजनेस की हेलो काश वेल्कम टू आर चैनल तो बिया बताएंगे हमारे वीवर्स को कब आपने बि देना हैं एक साथ हैं आप में साथ हैं सेक्टर शेंटेन में हम और आप आप हैं जी विया हैं आपकी पार के लोगों को काफी फजन्दार हैं अची आइच क्या है कि आप फ़लूजी की खासवाद जो आपी ग्लास देता हुआ इसमें मैं आप खालूजा बनाऊगा इसमें बरक का यानि आइस का ठीक भी टुकड़ा आपको नहीं मिलेगा राइट आइस का कोई भी यूज नहीं है और जो इसका वेट है लगवा 500 ड्राम आदा के लोग का फलूदा होने वाला है तो फ्रेंड्स देख सकते हैं एकदम डबल डेकर फलूदा बनने वाला है हमारा आज ह तो क्वालिटी जहां होगी भी या वहां तो सारे आपके कस्टमर खिचे ही चले आएंगे तो आज कौन सा फलूदा बनाने वाले हैं भी या हमारे लिए मैं आज आपको अपना चौको रॉयल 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 फलूदा दोनों का रेट है तो यह स्मॉल और लार्ज होते हैं प्रिष्टो फलूदा दोनों के दीखाने वाले हैं तो आप बनाए है और हम दिखाते हैं अपने वीवर्स को कि क्या कै अइटम्स डालते हैं आप इसमें तो फ्रेंड्स यह स्टार्ट हो रहा है हमारा यह आँ आप देख सकते हैं यह क्या चीज डाले हैं इसमें सबस्क्राइब इस थे चॉकलेट सिरप इस चोकलेट पढ़ट को पर दोन वह आते हैं बना तो पर अलोग जोह यहां सब्सक्राइब किस चीज़ से में टोके किस चीज से बनाता हुं तो देखिए फ्रेंड्स यह जो है इन्होंने कुल्फी के जो है सारे पीसिस कर दी है और यह के बाद एक जो है हमारे चॉकलेट और दूसरे स्पेशल फलूदे में जा रहे हैं कुल्फी के बाद भी है यह क्या चीज़ डाल रहे हैं आइस्क्रीम में कौन सा फ्लेवर है इसी के कॉम्बनेशन की बनाता हूंगा चॉकलेट और ड्राइफ्रूट आइस्क्रीम ओके तो यह फ्रेंड्स आप देख सकते हैं हमारा पहले इन्होंने भी आने चॉकलेट सिरप कौली जाला यह इसके बाद फुल्फी दाली है उसके बाद जो है आइस क्रीम डाली है आइस क्रीम भी वह हूंमिड होती है सालि और हम्यों कर दो लगी ओके बीखर देख सुनेशन के अक्दम मलब पूरा पेस्ट की तरह लग रही है यह लिक्विड तो कहीं से कहीं तक तो बहुत ही आउसम क्वालिटी की लग रही है मुझे और अभी यह बन रहा है तो देखते हैं यह क्या क्या आइटम इसमें रह गया है भी डलने को यह देखिए फ्रेंड्स आइसक्रीम के बाद जो है रबडी आ गई है इसके उपर रबडी के बाद यह क्या डाल रहे है भिया इसका कैसा टेस्ट होता है इनका इसका बहुत बढ़िया है कुछ लोग इसको फैट कम करने के लिए भी भी बहिया जो है इसके साथ आपको एक इंग्रीडियन्ट डाल रहे है तो मीठा खा रहे हैं तो उसको बैलेंस कर लीजे इन सीट्स के साथ यह क्या डाल रहे है भिया तो यह फालूदा डल गया इसके उपर दोनों ग्लासिज में देखे फ्रेंड्स फालूदा डल गया है हमारा यह चीज लें विया टूटी फूटी नहीं है तो यह मार्केट की हो गी है यह भी हम मार्केट से लेते हैं जह देखे फ्रेंड उसके ओपर थोड़ा रूफजा आ गया है इटर शुगर सिरप आ रही है उसके उपर देखे फ्रेंड आ दूसरे गलास में भी शुगर सिरप जा रही है अभी और उसके ऊपर दुबारा से हमारी चोकलीट सिरप जा रही है फ्रेंड देखिया इसके बाद थोड़ी सी जो है ये वेट कम करने वाली सीट्स और डाल रहे हैं विया तो अगर आप मीठा खा भी रहे हैं तो आपको जादा इसमें कोई गिल्टी फील करने की बात नहीं है आपके लिए पूरा बैलेंस डाइट बना रहे हैं वही है इसके बाद भी और रबड़ी डालेंगे हैं तो फ्रेंट्स देख सकते हैं सबसे पहले जो है इसमें चॉकलेट सिरप गई फिर कुलफी गई फिर रबड़ी गई फिर आइस क्रीम फिर दुबारा रबड़ी तो एक दम फुली लोड़ेट जो है यहां पर फलूदा बन रहा ह हमारा दोना आप देख सकते हैं यह काजू है जो चोटे कटे हुए हैं देख सकते हैं फ्रेंड इसमें यह भी काफी अच्छी क्वांटिटी में डाले जा रहे हैं आपर से जो है यह बड़ाम एक दम इल्कुल गार्णिश कर रहे हैं इस पर ग्रेट कर रहे हैं हाईजीन द एकदम क्लीन तरह से हमारे फलूदे बनाए जा रहे हैं दोनों और लास्टली जो है इसमें ये आइस क्रीम का एक स्कूप और आते हुए इन फैक्ट दो स्कूप आ रहे हैं ना कि एक तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स एकदम फुली लोड़े जो है हमारा फलूदा बन गया है और दूसरे ग्लास में भी अभी एक और स्कूप डाला है भी आने है और अभी एक और शायद इसके बाद एक और डालने वाले है तो य है यह अप्रोल्ड चाहिए हैं झाहिद जो है ने एक फिल द्जो थन अब्स के बाद अपनी हम इंक लिए दालने Соब है ए यह को कर देखेंड़े निद में उसके बाद दो एक एक धासिन यह तक ते थे चैयरी और थोडै सी जेम्स डाल इसमफनाने वाह आ रहे हैं तो तो चोटे बच्चे अगर खाते हैं तो उनके लिए भी बहुत युनीक चीज होने वाली है उन्होंने कभी ऐसी चीज ट्राइ नहीं करी होगी तो आप लोग अपनी फैमिली के साथ जरूर आए जो भी यहां रोहीनी के आसपास रहते हैं इवन जैसे बात भी करी हमने डेली म और आप देख सकते हैं कि क्यों आ रहे हैं एक दम युनीक तरह का फलूदा बनाए है हमारा आज और देखने में बहुत ही टेम्टिंग लग रहे हैं दोनों तो आप लोग भी आईए यहां जरूर ट्राइ करिए और यह देखिए जैसे मैंने बोला था छोड़े बच्चों निद्गेश इच गलास तो इस रेट में यह बहुत ही एक युनीक चीज है और बहुत ही वैल्यू फोर मनी चीज होने वाली है है यह क्या चीज डालना यह बीड़ी तो लास्ली इसमें चैरी आगी है फ्रेंड्स तो दोनों हमारे जो हैं फलूदा ट्राइ हो गया है यहां पेट भर गया नियत नी बरी बिल्कुल तो देख सकते हैं फ्रेंड्स भाईया विल्कुल सही कह रहे हैं इतना टेंप्टिंग लग रहा है तो शायद एक खाने के बाद आप दुबारा एक और लेना पसंद करेंगे तो आईये फ्रेंड्स आप भी यहां बिल्कुल ट्राय कर और स्पेशल रॉयल फलूदा तो अकाश भीया थैंक्यू हमें टाइम देने के लिए और जैन कुलफी के नाम से भीया का आउटलेट है रोहिनी सेक्टर 17 में और भीया ने जैसे बताया कि डेली में इसके लावा भी रोहिनी में इनके 5 अधर आउटलेट्स हैं तो आप लो और मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक्स फ्रेंड्स थैंक्स वर वाचिंग आर चैनल